अध्याय पंद्रा सब चुंगी लेने वाले और पापी उसके पास आया करते थे कि उसकी सुने और फरीसी और शाष्त्री कुड़कुड़ा कर कहने लगे ये तो पापीयों से मिलता है और उनके साथ खाता भी है तब उसने उनसे ये द्रिस्टांत कहा तुम में से कौन है जिसकी सौ भेडे हो और उनमें से एक खो जाए तो 99 को जंगल में छोड़कर उस खोई हुई को जब तक मिल न जाए खोजता न रहे और जब मिल जाती है तब वो बड़े आनंद से उसे कांधे पर उठा लेता है और घर में आकर मित्रों और पडोसियों को इकठे करके कहता है मेरे साथ आनंद करो क्योंकि मेरी खोई हुई भेड मिल गई है मैं तुमसे कहता हूँ इसी रीति से एक मन फिराने वाले पापी के विशय में भी स्वर्ग में इतना आनंद होगा जितना निनानवे ऐसे धर्मियों के विशय नहीं होता जिने मन फिराने की आवशक्ता नहीं या कौन ऐसी स्त्री होगी जिनके पास दस सिक्के हों और उनमें से एक खो जाए तो वो दिया बार कर और घर जाड बुहार कर जब तक मिल न जाए जी लगा कर खोश्ती न रहे और जब मिल जाता है तो वो अपनी सक्खियों और पडोसियों को इकठी करके कहती है कि मेरे साथ आनंद करो क्योंकि मेरा खोया हुआ सिक्का मिल गया है मैं तुमसे कहता हूँ इसी रीती से एक मन फिराने वाले पापी के विशय में परमेश्वर के स्वर्ग दूतों के सामने आनंध होता है फिर उसने कहा किसी मनुष्य के दो पुत्र थे उन में से छुटके ने पिता से कहा कि हे पिता संपत्ती में से जो भाग मेरा हो वो मुझे दे दीजिये उसने उनको अपनी संपत्ती बांट दी और बहुत दिन न भीते थे कि छुटका पुत्र सब कुछ इकठा करके एक दूर देश को चला गया और वहां कुकरम में अपनी संपत्ती उड़ा दी जब वो सब कुछ खर्च कर चुका तो उस देश में बड़ा अकाल पड़ा और वो गंगाल हो गया और वो उस देश के निवासियों में से एक के यहां जा पड़ा उसने उसे अपने खेतों में सूर जराने के लिए भीजा और वो चाहता था कि उन फलियों से जिने सूर खाते थे अपना पेट भरे और उसे कोई कुछ नहीं देता था जब वो अपने आपे में आया तब कहने लगा मेरे पिता के कितने ही मजदूरों को भोजन से अधिक रोटी मिलती है और मैं यहां भोका मर रहा हूँ मैं अब उठकर अपने पिता के पास जाओंगा और उससे कहूंगा कि पिता जी मैंने स्वर्ग के विरोध में और तेरी दृष्टी में पाप किया है अब इस योग्य नहीं रहा कि तेरा पुत्र कहलाओं मुझे अपने एक मजदूर की नाई रख ले तब वो उठकर अपन पिता जी मैंने स्वर्ग के विरोध में और तेरी दृष्टी में पाप किया है और अब इस योग्य नहीं रहा कि तेरा पुत्र कहलाओं परंतु पिता ने अपने दासों से कहा तुरंत अच्छे से अच्छा वस्त्र निकाल कर उसे पहिनाओ और उसके हाथ में अंगूठी और पाओं में जूतियां पहनाओ पला हुआ बच्छडा लाकर मारो ताकि हम खाएं और आनंद मनावें क्योंकि मेरा ये पुत्र मर गया था फिर जी गया है खो गया था अब मिल गया है और वे आनंद करने लगे परंतु उसका जेठा पुत्र खेत में था और जब वो आते हुए घर के निकट पहुँचा तो उसने गाने बजाने और नाचने का शब्द सुना और उसने एक दास को बुला कर पूछा ये क्या हो रहा है उसने उससे कहा तेरा भाई आया है और तेरे पिता ने पला हुआ बच्छडा कटवाया है इसलिए कि उसे भला चंगा पाया है ये सुनकर वो क्रोध से भर गया और भीतर जाना न चाहा परंतु उसका पिता बाहर आकर उसे मनाने लगा उसने पिता को उत्तर दिया देख मैं इतने वर्ष से तेरी सेवा कर रहा हूँ और कभी भी तेरी आग्या नहीं टाली तो भी तूने मुझे कभी एक बकरी का बच् कि मैं अपने मित्रों के साथ आनंद करता परंतु जब तेरा ये पुत्र जिसने तेरी संपत्ती वेश्याओं में उड़ा दी है आया तो उसके लिए तूने पला हुआ बच्छडा कटवाया उसने उससे कहा पुत्र तू सरवदा मेरे साथ है जो कुछ मेरा है वो सब तेरा अब आनंद करना और मगन होना चाहिए क्योंकि ये तेरा भाई मर गया था फिर जी गया है खो गया था अब मिल गया है